हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट के साथ में। बात करेंगे आज fineotex chemical की, जिसके अंदर ऑलमोस्ट सात परसेंट से ज़्यादा की गिरावट इस टाइम हमें देखने को मिल रही है। लगातार दो सेशन से ये स्टॉक लगातार गिरता जा रहा है। जो स्टॉक आज से दस दिन पहले ऑलमोस्ट चार सौ रुपये के ऊपर ट्रेड करने की कोशिश कर रहा था, आज वही स्टॉक ऑलमोस्ट तीन सौ रुपये के आसपास आ चुका है। तो क्या वजह है गिरावट की और ये गिरावट कहाँ तक हो सकती है? और साथ ही साथ में आज fineotex chemical की तरफ से एक बड़ा अपडेट भी देखने को मिल रहा है, डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। क्योंकि आप लोगों का एक सब्सक्राइब जो है मुझे और मोटिवेट करता है, ताकि सही स्टॉक्स के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी इस चैनल पे मैं आप लोगों को हमेशा देता रहूँ। तो देखिए, निफ्टी फिफ्टी में जहां कल बात कर रहे थे हम कि एक अच्छी खासी रेजिस्टेंस को फेस कर सकती है आज के दिन में, और वो चीज़ आज देखने को भी मिल रही है। ऑलमोस्ट सड़सठ पॉइंट्स की गिरावट है निफ्टी फिफ्टी में, अट्ठारह हज़ार अठहत्तर पॉइंट्स पे ट्रेड कर रहा है। लास्ट क्लोजिंग अट्ठारह हज़ार एक सौ पैंतालीस पॉइंट्स पे थी। अगर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की भी बात करूँ तो ऑलमोस्ट दो सौ सत्ताईस पॉइंट्स की गिरावट है, साठ हज़ार आठ सौ तिरानवे पॉइंट्स पे, ऑलमोस्ट इकसठ हज़ार पॉइंट से नीचे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ट्रेड कर रहा है। और साथ ही साथ में fineotex chemical भी देखिए ऑलमोस्ट सात परसेंट से ज़्यादा की गिरावट अभी तक दर्ज कर चुका है। पच्चीस रुपये पैंतीस पैसे की गिरावट है, तीन सौ बाईस रुपये पचहत्तर पैसे पे स्टॉक आ चुका है, जहां लास्ट क्लोजिंग तीन सौ अड़तालीस रुपये पे थी। पाँच दिन के ओवरऑल रिटर्न्स देखेंगे तो ऑलमोस्ट साढ़े पंद्रह परसेंट से ऊपर तक जो है fineotex chemical करेक्ट हुआ है। बड़ी गिरावट है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि कभी-कभी जो इंटरनल मैटर्स होते हैं वो रिटेल इन्वेस्टर्स तक बाद में पहुंचते हैं, लेकिन जैसे ही जो है अंदरूनी खबर ऑलरेडी जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं उनको अगर पता लग जाती है तो ऑटोमेटिक स्टार्ट प्रॉफिट बुकिंग हो जाती है, और वही प्रॉफिट बुकिंग की वजह से यहाँ पे सब अपना माल निकाल रहे हैं fineotex chemical के अंदर से, और इसी वजह से एक नेगेटिव इंपैक्ट फिर से हमें fineotex chemical के अंदर देखने को मिल रहा है। बात अगर इसके एक महीने के रिटर्न्स की करूँ तो ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह परसेंट तक के नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। और अगर आप छः महीने का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो इतनी गिरावट के बावजूद भी ऑलमोस्ट सड़सठ परसेंट यानी कि सिक्सटी सेवन परसेंट तक के रिटर्न्स जो हैं fineotex chemical ने अभी भी इन्वेस्टर्स को बना के दिए हुए हैं। साथ ही साथ में एक साल का ओवरऑल चार्ट पैटर्न देखें तो वन सिक्सटी वन परसेंट तक के रिटर्न्स जो हैं fineotex chemical ने इन्वेस्टर्स को बना के भी दिए हैं। अगर आप बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं और उसके फ्री कॉल्स पाना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जहां पे निफ्टी बैंक निफ्टी के साथ साथ आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड अपडेट्स भी डेली बेसिस पे आपको मिलते रहेंगे, और बैंक निफ्टी और निफ्टी की भी एक से दो डेमो कॉल्स भी मिलती रहेंगी। अगर आज के दिन में इसका वॉल्यूम देखूं तो ऑलमोस्ट तेरह लाख चौहत्तर हज़ार नौ सौ चौरासी, मोटे मोटे तौर पे देखें तो चौदह लाख शेयर्स के आसपास का वॉल्यूम ट्रेड हो चुका है। सत्रह हज़ार तीन सौ तिरासी शेयर्स जो हैं हमें अभी इस टाइम बाइंग ऑर्डर में है, जबकि सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है, इक्कीस हज़ार अड़तालीस शेयर्स का सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। मार्केट कैप तीन हज़ार पाँच सौ छियासठ करोड़ का है।
बीस दिन का एवरेज डिलीवरी ऑलमोस्ट दो लाख उन्नीस हज़ार छः सौ अट्ठारह शेयर्स का और बीस दिन का एवरेज वॉल्यूम छः लाख इकसठ हज़ार सात सौ तीस शेयर्स का देखने को मिल जाता है। ईपीएस जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे फोर्टी सेवन परसेंट के साथ बढ़त बनाए हुए है। ऑलमोस्ट फाइव पॉइंट नाइन वन के अराउंड जो है ईपीएस देखने को मिल रहा है। प्राइस टू बुक वैल्यू जो है थर्टीन पॉइंट टू फोर है, हाई देखने को मिल रही है और पी जो है वो भी हाई देखने को मिल रहा है फिफ्टी फोर पॉइंट फोर नाइन के आसपास जो है अभी भी हमें प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ में अगर बुक वैल्यू पर शेयर की मैं बात करूं तो चौबीस रुपये तैंतीस पैसे के आसपास जो है इसकी बुक वैल्यू पर शेयर देखने को मिल रही है। तो और साथ ही साथ में अगर फेस वैल्यू की मैं बात करूं तो फेस वैल्यू भी ऑलमोस्ट दो रुपये के आसपास के देखने को मिल जाते हैं। क्यों? क्योंकि अभी रिसेंटली जो है कंपनी ने जब बोनस दिया था उसके बाद से कोई भी बोनस का प्लान या स्प्लिट का प्लान अभी भी हमें fineotex chemical में नहीं देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ में अगर आप टेक्निकल चार्ट के ऊपर ध्यान दे के जाएंगे तो आरएसआई लेवल देखिए, जहां ऑलमोस्ट सिक्सटी पॉइंट्स के अराउंड जो है ट्रेड कर रहा था, वही आरएसआई लेवल अब दो दिन की लगातार गिरावट की वजह से जो है थर्टी थ्री पॉइंट्स के आसपास देखने को मिल रहा है। और जो मूविंग एवरेज थी वो भी अब बिलो ट्रेंड लाइन की बजाय अबव ट्रेंड लाइन हो चुकी है, यानी कि गिरावट के चांसेस तीन सौ रुपये से नीचे आने के भी चांसेस पूरे पूरे fineotex chemical में बने हुए हैं। रेजिस्टेंस लेवल 362, 375, 386 की बजाय सपोर्ट लेवल्स की बात करें तो तीन सौ बारह रुपये का जो है सेकंड की बजाय थर्ड सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है। अगर ये ब्रेक होता है तो स्टॉक जो है आप लोगों को तीन सौ रुपये से नीचे भी जाते हुए देखने को मिल सकता है। ऑलरेडी अच्छी खासी गिरावट हो भी चुकी है। एक वीक और एक मंथ की जो परफॉर्मेंस है वो सारी की सारी नेगेटिव देखने को मिल रही है। उसके पॉजिटिव में अगर आप एक साल के रिटर्न देखेंगे और तीन साल के रिटर्न देखेंगे तो काफ़ी कमाल के दिए हैं। और इसी वजह से जब मैंने इसके बारे में पहली बार वीडियो बनाया था तो बताया भी था कि रिटर्न्स देने में कमाल की कंपनी है, लेकिन थोड़ा सा रिस्की स्टॉक भी है, क्योंकि जो जितने ज़्यादा रिटर्न्स देने की क्षमता रखता है उसमें थोड़ी बहुत करेक्शन भी होती रहती है। और वही चीज़ इस टाइम fineotex chemical में आप लोग देख पा रहे हैं। वॉल्यूम की बात करें तो पंद्रह लाख के आसपास का वॉल्यूम आज के दिन ट्रेड हो चुका है। और अगर कम्युनिटी सेंटीमेंट्स की बात करूँ तो ऑलमोस्ट बयासी परसेंट के आसपास जो है अभी भी बाइक की कॉल हमें fineotex chemical में देखने को मिल जाती है। अपडेट की बात करूँ तो देखिए आज जो है आईसीआरए की क्रेडिट रेटिंग दी गई है और उसी के अंदर जो है total bank loan facilities rating जो है ऑलमोस्ट हंड्रेड करोड़ के आसपास है और लॉन्ग टर्म रेटिंग जो है आईसीआरए की वो ए देखने को मिल रही है और शॉर्ट टर्म रेटिंग जो है ए वन देखने को मिल जाती है। और साथ ही साथ में ICRA ratings above are an improvement on the CRSL bank debt long term rating of A negative and short term rating of A two plus assigned in July 2021। यानी कि आईसीआरए की तरफ से जो है fineotex chemical को जो है रेटिंग दी गई है। और साथ ही साथ में रिवेन्यू जनरेशन देखें तो तीन सौ अड़सठ करोड़ के आसपास का रिवेन्यू जहाँ था जो लास्ट क्वार्टर में था और अब की बार नेट प्रॉफिट जो था ऑलमोस्ट छप्पन करोड़ के आसपास का देखने को मिल जाता है। प्रमोटर स्टेक ऑलमोस्ट सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास का है, अच्छा खासा प्रमोटर स्टेक है। तो देखिए fineotex chemical long term stock है, शॉर्ट टर्म में थोड़ी बहुत करेक्शन चलती रहती है और करेक्शन अच्छी खासी ऑलरेडी हो भी चुकी है। तो यहाँ पे तीन सौ रुपये के आसपास अगर सपोर्ट लेता तो आपके पास एक मौका आ रहा है बाई ऑन डिप का, जो पहले fineotex chemical को बाई नहीं कर पाए थे। आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और आप मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर सकते हैं।